Hello friend, good morning all of you, welcome back to my channel exam store. Friend, जैसा कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिमांड आ रहा था कि फिर से जो है यूथ कंपटीशन का जो ये बुक है point to point current affairs refresher, इसको फिर से जो है राष्ट्रीय परिदृश्य एक बार जो है फिर से रिवीजन करा दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ मैं फिर से लेके आ चुका हूँ राष्ट्रीय परिदृश्य के बारे में, इसमें हम लोग पूरा डिटेल से देखने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है और इसमें आपको बताना है कि 1 अप्रैल 2023 में सौराष्ट्र तमिल संगम का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो गुजरात में। बस आपको याद रखना है सौराष्ट्र तमिल संगम जो है ये कहाँ पे हुआ है? गुजरात, यानी पहले का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और यहाँ पे आयोजन स्थल भी आप देख सकते हैं गुजरात में सोमनाथ, द्वारका और स्टेचू ऑफ यूनिटी, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है, आप लोग देख सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, अप्रैल 2023 में संगठन से समृद्धि किसी ग्रामीण महिला को पीछे नहीं छोड़ना अभियान जो है किसके द्वारा शुभारंभ किया गया है? तो दीनदयाल अंत्योदय जो है योजना के द्वारा, यानी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन जो है इसमें क्या है, किसी भी ग्रामीण महिला को पीछे नहीं छोड़ना, ये जो है आपके लिए करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखना है। तो फ्रेंड यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन में है, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का शुभारंभ कहाँ पे किया है? तो कहाँ पे किया है? अरुणाचल प्रदेश किबिथू में। कहाँ पे किया है? अरुणाचल प्रदेश की किबिथू में जो है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का जो है शुभारंभ किया है। किसने? केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री, तो याद रखिएगा अमित शाह जी के द्वारा, ठीक है। तो ये आपको वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम कहाँ पे हुआ है? अरुणाचल प्रदेश के किबिथू में। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन में पूछ रहा है, भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नए दल का राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया है? तो आम आदमी पार्टी को। किसको इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में लगातार ये क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है कि किसे जो है राष्ट्रीय दल का जो है दर्जा प्रदान किया गया है, तो आम आदमी पार्टी को, ठीक है, ये याद रखना है आपको। और टोटल इस समय देख सकते हैं राष्ट्रीय दल पार्टियाँ कितनी है, छः यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एक तो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हो गया, ठीक है, सेकंड हो गया भारतीय जनता पार्टी, और तीसरा हो गया बहुजन समाज पार्टी, चौथा हो गया भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी या मार्क्सवादी, नेशनल पीपुल्स पार्टी और आम आदमी पार्टी, ठीक है। आगे हम लोग नेक्स्ट और बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन में, और इसमें आपसे पूछा जा रहा है 2022 में जारी किए गए राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 में शीर्ष स्थान जो है किस राज्य का है? तो कर्नाटक। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 में किस राज्य को जो है शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो कौन नाटक करता है? कर्नाटक। याद रखना कर्नाटक, नाटक बहुत ज़्यादा करता है कर्नाटक। एक तो फर्स्ट भी लाता है, ऊपर से नाटक भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें आपको देखना पड़ेगा कि फ्रंट रनर में कौन-कौन से अचीवर में उत्तर प्रदेश की बात किया जाए तो उत्तर प्रदेश जो है किसमें है? कंटेंडर में। किसमें है? कंटेंडर में, ये याद रखिएगा। फ्रंट रनर में भी नहीं है, अचीवर में भी नहीं है, करंट में, कंटेंडर में। यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश है, ठीक है, तो इसलिए इसको आपको याद रखना है।
उत्तर प्रदेश उनचास अंक प्राप्त करके वह कंटेंडर श्रेणी में शामिल है। ये वाला इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश ने अपने प्रदर्शन में सर्वाधिक सुधार जो है प्रदर्शित किया है। सिक्स क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें पूछा जा रहा है 2023 में इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट में बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर किस राज्य ने प्राप्त किया है? तो कर्नाटक ने। किसने किया है? कर्नाटक ने। फिर यहाँ पे नाटक जो है करना स्टार्ट कर दिया। ये याद करना कि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 में जो है किसने जो है शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? कर्नाटक। कर्नाटक बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है और इसको आपको याद रखना है। बहुत ज़्यादा नाटक करता है कर्नाटक। भैया क्या करना चाहते हो तुम? नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्थ, मार्च 2023 में मेघालय राज्य के विधानसभा चुनाव परिणाम जारी किए गए थे। इस चुनाव में सबसे अधिक सीटें जो हैं किस दल को प्राप्त हुई हैं? तो नेशनल पीपुल पार्टी। किसको? एनपीपी को जो है सबसे ज़्यादा जो है सीटें प्राप्त हुई हैं। यहाँ पे आपको बस यही याद रखना है, डेटा ज़्यादा नहीं पूछा जा सकता है। डेटा अगर होता उत्तर प्रदेश का तो भले पूछ लिया जाता। बस आपको याद रखना है कि यहाँ के सीएम कौन बने हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो कोनराड संगमा ये दूसरी बार जो है मेघालय के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। कोनराड संगमा पहले भी थे, अब भी हो चुके हैं। और सीटों की बात किया जाए तो मेघालय विधानसभा में 60 सीटों में सीट हैं टोटल, जिसमें से 55 सीटें किसकी हैं? अनुसूचित जनजातियों के लिए। सबसे ज़्यादा जो है अगर बात किया जाए ट्रैवल्स के लिए सीटें कहाँ हैं तो नागालैंड में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नाइन्थ क्वेश्चन में पूछ रहा है, नई दिल्ली में रायसीना डायलॉग का आयोजन किया गया था, इस सम्मेलन में मुख्य अतिथि कौन थे? तो जिया जिरिया मेलोनी। कौन थे? जिया जिरिया मेलोनी। जिया जिरिया मेलोनी, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है और इसी के साथ आपको जाना भी चाहिए। बात किया जाए रायसीना डायलॉग की थीम क्या थी, तो provocation, uncertainty, turbulence, lighthouse in the tempest, ठीक है। और इसके चीफ गेस्ट कौन थे? मुख्य अतिथि इटली के प्रधानमंत्री यही मेलोनी। कौन है? जिया जीरिया मेलोनी, जिया जीरिया मेलोनी, जिया जीरिया मेलोनी। एक दो बार बोलेंगे तो आपको भी लगभग लर्न होने लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेंथ, 2023 में त्रिपुरा विधानसभा के चुनाव परिणाम जारी किए गए हैं और इस विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने कितने सीटें प्राप्त की हैं? तो 32 सीटें। कितने? 32 सीटें आपको याद रखना है भारतीय जनता पार्टी ने प्राप्त की है। और यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा कि 8 मार्च 2023 को भाजपा नेता माणिक साहा ने दूसरी बार त्रिपुरा के मुख्यमंत्री पद की शपथ। अभी कोनराड संगमा कहाँ के लिए हैं अभी मैंने आपको बताया है, तो याद रखना है कहाँ का था, मेघालय का। और यहाँ त्रिपुरा के कौन है? माणिक साहा। दूसरी बार ये भी अपने जो है किए हैं। और त्रिपुरा विधानसभा में भी टोटल कितने हैं? 60 सीटें हैं, ठीक है। 10 सीटें अनुसूचित जातियों तथा 20 सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित है। इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें पूछा जा रहा है 2023 में उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के लिए गठित समिति में कौन शामिल नहीं होगा? तो कौन नहीं होगा? गृह मंत्री, यानी जो अमित शाह जी हैं वो इसमें शामिल नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि लंबे समय से ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा नहीं गया है और इसके आने के प्रबल चांसेस हैं। तो क्वेश्चन क्या है, 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर विश्व के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? इंपॉर्टेंट है और लगभग दो तीन सौ स्टार वाला क्वेश्चन है। हुबली धारवाड़, क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, इसको आपको याद रखना है कि हुबली धारवाड़ पहले कौन सा था? उत्तर प्रदेश का गोरखपुर था, लेकिन अब जो है सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ चल गया है? तो कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में चला गया है। अब इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ बात किया जाए कि उद्घाटनकर्ता कौन किए हैं? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। स्थल कहाँ है? तो कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में। स्टेशन का नाम क्या है? सिद्धरूढ़ा स्वामी जी हुबली स्टेशन, ठीक है। और इसकी लंबाई अगर पूछा जाए तो 1507, लगभग डेढ़ किलोमीटर तक है, 1.5 किलोमीटर 0.7 मीटर तक है, एफ जीरो मतलब सेवन मीटर तक है, ठीक है। 1507 टोटल जो है अगर मीटर में बात किया जाए तो। देखिए यहाँ पे ये भी मेंशन कर दिया गया है कि इससे पहले जो है गोरखपुर जंक्शन का लंबाई thirteen, thirteen hundred sixty six यानी तेरह सौ छाछठ मीटर था विश्व का सबसे, लेकिन अब कौन हो गया? ये हो गया सिद्धरूढ़ा स्वामी जी हुबली स्टेशन, ठीक है। कहाँ के? कर्नाटक के धारवाड़ में। आगे थर्टीन क्वेश्चन में पूछ रहा है भारत का पहला संविधान साक्षर जिला किसे घोषित किया गया है? तो कोल्लम। ये कोल्लम कहाँ का हो सकता है आप लोग समझ सकते हैं, सबसे ज़्यादा जो है लिटरेसी रेट कहाँ की है? तो कोल्लम कहाँ का है? केरल का। कहाँ का है? कोलर, ए, सॉरी, के, केरल का। तो पूछ रहे भारत का पहला संविधान साक्षर जिला किसे घोषित किया गया है? कोल्लम। याद रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो भारत का पहला संविधान साक्षर जिला क्या हो जाएगा? कोल्लम। और इसकी घोषणा करता कौन है? केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन। कौन है? केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो है फोर्टीन क्वेश्चन में पूछ रहा है और इसका आपको ताबड़तोड़ बैटिंग करते हुए आंसर देना है कि देश का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य जो है किसे घोषित किया गया है? तो ये भी कौन है? केरल है। यानी देश का पहला अगर पूछे पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य तब भी कौन सा है? केरल है। और संवैधानिक रूप से साक्षर राज्य भी पूछे तब भी कौन सा है आपका? आ, केरल है। कोलम, कोलम जो है केरल का कोलम, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है फिफ्टीन क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है 2023 में यूरोपीय आयोग ने किस भारतीय उत्पाद को जो है संरक्षित भौगोलिक संकेत का दर्जा प्रदान किया है? तो कांगड़ा चाय को। किसको? कांगड़ा चाय, ये याद रखिएगा। अभी आपसे मैं पूछ रहा हूँ किसको जो है जीआई टैग दिया गया है मिर्चा चावल का। कमेंट बॉक्स में आप लोग बता सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आने के भी चांसेज हैं।
यहाँ से पूछा रहा है यूरोपीय आयोग ने किस भारतीय उत्पाद को संरक्षित भौगोलिक संकेतक जो है पीजीआई का दर्जा प्रदान किया गया है? तो कांगड़ा चाय को। किसको? कांगड़ा चाय, ठीक है। और कांगड़ा चाय ये होता कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में जो है उगाई जाती है कांगड़ा चाय, और 2005 में जो है इसे जीआई टैग प्रदान किया गया था। इंपॉर्टेंट है। 16 क्वेश्चन में जो है आपसे क्या पूछा जा रहा है इसके बारे में हम लोग जो है चर्चा करने वाले हैं। पूछ रहे हैं 2023 में कुल कितने उत्पादों को जो है जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो कितने? तैंतीस, थर्टी थ्री याद रखना है। थर्टी थ्री उत्पादों को जो है जीआई टैग प्रदान किया गया है 2023 में। और सबसे ज़्यादा जीआई टैग आपको देखना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश में लगभग जो है 10 किया गया है, बिहार में एक मरचा चावल जो अभी मैंने आपसे पूछा, मध्य प्रदेश का कौन सा है? रिया का सुंदरजा आम। पहले उत्तर प्रदेश के जितने हैं एक बार आप लोग रिकॉल कर लीजिए, ठीक है। उत्तर प्रदेश में किसको जीआई टैग? बनारसी पान, खई के बान पान बनारस वाला। और ये भंटा जानते हैं ना, हमारे यहाँ कभी कभी गांव में बोल दिया एक आँखिया जो है भंटा के तरीके बा, भंटा का मतलब होता है बैगन, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा। और बनारस का लंगड़ा आम, फिर हाथरस का हींग, देखते हैं ना हाथरस का हींग बहुत ज़्यादा है। आदम चीनी चावल हो गया, अलीगढ़ का ताला और प्रतापगढ़ का आंवला, नगीना लकड़ी का शिल्प, बखीरा के पीतल के बर्तन और बांदा का सजर पत्थर शिल्प। तो ये टोटल 10 जो है इसको आपको याद रखना है। जीआई टैग उत्तर प्रदेश में है। आगे बिहार का मरचा चावल हो गया, मध्य प्रदेश का रीवा का सुंदरजा आम हो गया। लद्दाख की बात किया जाए तो ये देख सकते हैं लकड़ी की नक्काशी के लिए। तमिलनाडु में यहाँ देखिए बहुत सारे हैं, तो सबसे ज़्यादा अगर बात किया जाए तो कहाँ पे है? तमिलनाडु में टोटल 11 हैं और जम्मू कश्मीर में 8 हैं, ठीक है। तो ये याद रखना। 17 क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहा है और इसको आपको बताना है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन सा बना है? केरल। देखिए केरल किसके लिए? संवैधानिक साक्षर जिला बन गया, केरल हो गया। और उसके बाद से इसमें भी देखिए अगर बात किया जाए पहला उच्च न्यायालय कौन सा बना तो केरल ही हो गया, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है याद रखना है कि क्षेत्रीय भाषा में निर्णय, यानी जैसे उसके लोकल जो भाषा होती है उसके, जैसे मान लीजिए बिहार में ही भोजपुरी बहुत ज़्यादा है तो उसमें जैसे निर्णय बताया जाएगा तो सबको समझ में आएगा। अब बिहार में जाके मैं इंग्लिश में बताने लगूँ कि इसको जो है मतलब जो भी इंग्लिश में बोला जाए उसको कि जो है सजाएँ दी जाती हैं, तो क्या लोगों को समझ में आएगा? नहीं। तो वही है बिहार में जो, जो जैसे बात बता रहे हैं केरल की कि क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन सा है? तो केरल हाईकोर्ट है, केरल। अब यहीं पे हाईकोर्ट आया तो बात कर लिया जाए कि पूरे भारत में टोटल कितने हाईकोर्ट हैं ये आप लोग बता सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग जो है 25 अभी तक जो है हाईकोर्ट है टोटल जो है भारत में, ठीक है। यहाँ पे देखिए, और इसके जो है निर्णयकर्ता कौन है? तो मुख्य न्यायाधीश एस मणिकुमार और न्यायमूर्ति साजी पी चाली।
एटीन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें आपसे पूछा जा रहा है 2023 में कौन सा जिला 5G तकनीकी लागू करने वाला देश का पहला आकांक्षी जिला बन गया है? तो विदिशा। और विदिशा कहाँ है आपको बताना है, तो विदिशा है मध्य प्रदेश में। कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। इसका राइट आंसर जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन की तरफ। तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ, आगे बढ़ते हैं और इसको आपको याद रखना है। क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि 5G तकनीकी लागू करने वाला देश का पहला आकांक्षी जिला कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का विदिशा है। और यहाँ पे देख सकते हैं टोटल बात किया जाए मध्य प्रदेश में आकांक्षी जिलों की संख्या कितनी है, तो टोटल आठ हैं। कितने हैं? आठ हैं, ये आपको याद रखना है। 19 क्वेश्चन में पूछ रहा है और इसका आपको करेक्ट आंसर बताना है, कौन सा जिला अपने सभी जनजाति लोगों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जिला बन गया है? तो वायनाड। वायनाड कहाँ है? केरल में, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे केरल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सभी जनजातीय लोगों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जो है जिला कौन सा बन गया है? तो यहाँ देखिए जनजाति का मतलब होता है जो ट्राइब्स होते हैं उनको जो है देखिए बुनियादी दस्तावेज, जैसे उनके भी जो जैसे मान लीजिए आधार कार्ड हो गया, कोई भी दस्तावेज जैसे जो उनके बुनियादी दस्तावेज, जैसे आप आ, अगर आप ही से पूछा जाए कि आपको बताइए क्या पहचान है कि आप जो हैं इस राज्य के निवासी हैं या भारत के निवासी हैं, तो आपके पास मान लीजिए आपका क्या है, आधार कार्ड सबसे ज़्यादा है, आधार कार्ड है आपके पास, उसके बाद से पैन कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी हो सकता है, डीएल हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, और भी बहुत सारे कार्ड हैं आप लोगों के, जो जो भी कार्ड बनते हैं। तो ये सारे आपके पास क्या है, एक बुनियादी तौर पे है ना कि आप जो है भारत के निवासी हैं, भारत में किस राज्य के निवासी हैं और किस राज्य में किस ज़िले से निवासी हैं, किस ज़िले से किस गांव के निवासी हैं, तो सारा चीज़ आपके पास एक जो है ब्यौरा रखा हुआ है, वही डॉक्यूमेंट जो है इसमें। तो बुनियादी स्तर पर दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जिला कौन सा बना है? तो बात किया जाएगा वायनाड। कौन सा हो जाएगा? वायनाड कहाँ पे? केरल में, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने जिसकी बताई वही, जैसे यहाँ पे आधार कार्ड हो गया, राशन कार्ड हो गया, चुनाव पहचान पर जन्म जैसे बर्थ सर्टिफिकेट आप जानते ही हैं, और यहाँ पे डेथ सर्टिफिकेट, बैंक खाता यानी बैंक अकाउंट हो गया, जीवन बीमा हो गया जो हेल्थ जीवन बीमा होता है, ये सारे जो है यहाँ पे किए गए हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें भी आपको आंसर देना है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2023 में 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया है? तो ये कर्नाटक के हुबली में। कर्नाटक के हुबली से याद रखना है कि कितने किलोमीटर की लंबाई जो है सबसे विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म जो है कहाँ पे है, अभी मैंने आपको बताया, तो धारवाड़ हुबली कर्नाटक में था। इसकी टोटल लंबाई कितनी थी? 1507 जो है मीटर्स हैं। वैसे बात किया जाए तो डेढ़ किलोमीटर है। और इसको जो है मैंने बताया भी है कि इससे इस स्टेशन का नाम क्या है, तो श्री सिद्धारूढ़ स्वामी जी जो है यही स्टेशन का नाम है, ये आपको याद रखना है। इसमें पूछ रहा है राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 का जो आयोजन कहाँ पे किया गया है, तो ये भी कहाँ पे किया गया, हुबली जिला धारवाड़ कर्नाटक में किया गया। तो याद रखना है आपको कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो है कहाँ पे किया गया, आप खुद बताइए।
नेक्स्ट ट्वेंटी वन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस समारोह 2023 के अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था। किसको? मिश्र को। किसको अतिथि जो है गणतंत्र दिवस समारोह जो होता है, बहुत लोगों को यही नहीं पता होता कि स्वतंत्रता दिवस कब सेलिब्रेट करते हैं, गणतंत्र दिवस कब जो है मनाया जाता है। आप लोगों ने बहुत सारे बैनर होल्डिंग पे देखे रहते हैं कि जब गणतंत्र दिवस रहता है तो वहाँ लिखवा दिया जाता है स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ, और जब गणतंत्र दिवस रहता है तो वहाँ पर लिखवा दिया जाता है स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो हम लोग जो है गणतंत्र दिवस कब मनाते हैं? 26 जनवरी को जो है सेलिब्रेट करते हैं। और बात किया जाए स्वतंत्रता दिवस जो है 15 अगस्त को जो है सेलिब्रेट किया जाता है। अब इसमें बात किया जा रहा है कि जो है 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के समारोह में मुख्य यानी चीफ गेस्ट के रूप में किसे आमंत्रित किया गया था? तो मिस्र को जो है हम लोगों ने आमंत्रित किया था। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मिस्र के राष्ट्रपति जो है यहाँ पे आए थे, उनका नाम क्या है? अब्देल फतेह। क्या नाम है? अब्देल फतेह। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी 26 जनवरी 2023 को जो है आयोजित होने वाले गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि हैं। इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में 110% जो है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब हम लोग 26, 22 क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें पूछा जा रहा है 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर विश्व के सबसे लंबे रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास को झंडी दिखाकर रवाना किया है? तो वाराणसी। कहाँ से किया है? वाराणसी। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है वाराणसी, ये भी आपको याद रखना है। तो विश्व का सबसे लंबा river cruise MV Ganga Vilas जो है इन्होंने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है, तो कहाँ से किया? वाराणसी से। अब बात किया जाए इसकी जो है यात्रा कहाँ से होगी, तो ये देखिए यात्रा समाप्ति स्थल जो है प्रारंभ होगा बनारस से और ये कहाँ तक जाएगा? असम के डिब्रूगढ़ बोगीबिल तक। ठीक है, ये आपको याद रखना है। यहाँ इसकी जो है यात्रा समाप्त होगी। टोटल ये यात्रा में कितने दिन लगेंगे? इक्यावन दिन लगेंगे। और इसमें टोटल कितनी दूरी तय की जाएगी? तो बत्तीस सौ किलोमीटर। कितना? बत्तीस सौ किलोमीटर जो है डिस्टेंस को कवर करना है और इसमें छत्तीस पर्यटक जो है जा सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज एमवी गंगा। इसका नाम भी पूछा जा सकता है कि विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज कौन सा है, जो जो है बनारस से चलकर डिब्रूगढ़ असम बोगीबिल तक जाती है, उसका नाम क्या है? तो एमवी गंगा। क्या रहेगा? एमवी गंगा विलास। ठीक है, एमवी गंगा जो है विलास, ये आप लोग अगर याद कर पाते हो तो बहुत अच्छा है आपके लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं कि 2023 में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया था? तो कहाँ पे किया गया था? अभी 5G तकनीकी भी आपको पता चला था कि मध्य प्रदेश के विदिशा में हुआ था, लेकिन यहाँ पे प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन पूछ रहा है तो ये कहाँ हुआ? इंदौर में। सबसे स्वच्छ जो सिटी है इंदौर, वहीं पे जो है प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का जो है आयोजन किया गया है।
और इसकी थीम क्या थी? तो diaspora reliable partners for India progress in Amrit Kaal. ये जो है इसका क्या है, ये आपको याद रखना है। और इसके चीफ गेस्ट कौन थे? तो गुइना के राष्ट्रपति थे मोहम्मद इरफान अली। कौन थे? मोहम्मद इरफान अली। 24 क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2023 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय हरित hydrogen mission, national green hydrogen mission को मंजूरी प्रदान करने की इसमें संबंधित निम्नलिखित कथनों पर जो है आपको विचार करना है। तो यहाँ से पूछ रहा है कि इस मिशन का प्रारंभिक परिव्यय 19,744 करोड़ रुपए है। इसमें प्रतिवर्ष कम से कम 5 मिलियन मीट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता का विकास होगा। इसमें ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष लगभग 50 मिलियन मीट्रिक टन की कटौती की संभावना है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें पूछा है 25 में 2023 में अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का तिरासीवां सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? जयपुर में। कहाँ पे? जयपुर में। तिरासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन जो है कहाँ पे किया गया है? तो याद रखना है जयपुर, जयपुर, ठीक है, जिसे पिंक सिटी कहते हैं। और इसके उद्घाटनकर्ता कौन है? तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ हैं। कौन है? उपराष्ट्रपति यानी वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जो हैं उन्हें तिरासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन का जो है आयोजित किया है। कहाँ पे? जयपुर में। नेक्स्ट जो है इंपॉर्टेंट है 26 क्वेश्चन और इसमें पूछा जा रहा है 2023 में जल पर राज्य मंत्रियों के पहले अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन water vision at the rate 2047 का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया है? तो भोपाल में। कहाँ पे किया गया? भोपाल, याद रखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि water vision at the rate 2047 का जो है आयोजन कहाँ पे किया गया? भोपाल, भोपाल, याद रखिए, गोपला से भोपला याद कर सकते हैं, ठीक है। तो वाटर विजन कहाँ पे किया गया है? 2047 में भोपाल में। भोपाल, भोपाल, भोपाल कर लीजिए कई बार याद हो जाएगा, ठीक है। Water vision at the rate 2047, मैं इसको जो है थोड़ा सा वो करना चाहता था लेकिन रिलेट नहीं हो पा रहा है, चलिए कोई बात नहीं। अगर बात किया जाए, हाँ रिलेट हो सकता है। 2047 यहाँ पे लिखा है तो इसको जो है आप लोग अगर रिलेट करते हो भोपाल को बी एच ओ, तो देखिए बी आता है दो पे, ठीक है। इससे आप लोग थोड़ा सा रिलेट कर पाओगे कि बी आता है सेकंड पे तो भोपाल हो सकता है, ठीक है। बाकी अगर आप वैसे याद कर लेते हो तो और अच्छी बात है। 2023 में किस रेलवे स्टेशन को भारतीय खाद्य संरक्षण एवं मानक प्राधिकरण द्वारा 5 स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन में सम्मानित किया गया है?
तो वो कौन सा है? वही बनारस। अभी जो मैंने बताया जहाँ पे एम वी गंगा विलास जो है कहाँ से चली थी? बनारस से लेके और असम के डिब्रूगढ़ बोगीबिल तक चली थी। तो उसी का है जहाँ फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन का जो है दर्जा प्रदान किया गया किसको? Banaras cantt railway station Varanasi को। ठीक है, और ये प्रदान किसने किया? एफ एस एस ए आई ने, food safety standard authority of India के द्वारा। अब देखिए Prayagraj junction railway station Uttar Pradesh का पहला जो है ईट राइट स्टेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2023 में जीनोम संपदा एवं प्रशिक्षण केंद्र national genome editing training centre का उद्घाटन जो है कहाँ पे किया गया है? मोहाली में। कहाँ पे? मोहाली में। ठीक है, मोहाली याद रखिएगा। नेक्स्ट 29 में भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? राउरकेला में। कहाँ पे? राउरकेला में। और किसने किया है? तो वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, और ये राउरकेला कहाँ है? उड़ीसा में। इसको आपको याद रखना कि हाँ, भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन जो है कहाँ पे किया गया है? तो उड़ीसा के राउरकेला में। ठीक है, इसमें दर्शकों की क्षमता लगभग कितनी है? बीस हज़ार से अधिक। कितनी है? बीस हज़ार से अधिक जो है इसमें एक साथ दर्शक बैठ सकते हैं। थर्टी क्वेश्चन में पूछ रहा है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहाँ पर एक संविधान का उद्घाटन किया है? तो जयपुर के राजभवन में। ठीक है, जयपुर राजभवन में जो है, जो भारत की राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू ने, वहाँ पे उन्होंने संविधान उद्यान का जो है उद्घाटन किया है। कौन? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने, ये आपको याद रखना है। उन्होंने महात्मा गांधी और महाराणा प्रताप की प्रतिमा का भी अनावरण किया है। थर्टी वन क्वेश्चन में पूछा जा रहा है और इसका आपको आंसर बताना है कि 2023 में भारत की पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई है? तो एनटीपीसी के द्वारा। किसके द्वारा? एनटीपीसी के द्वारा। आपको याद रखना है कि भारत की पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना प्रारंभ किया गया है एनटीपीसी के द्वारा। किसके द्वारा? एनटीपीसी के द्वारा जो है भारत की <coughs> पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना का शुभारंभ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू में पूछा जा रहा है केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक के किस स्थान पर दुग्ध प्रसंस्करण हेतु मेगा डेयरी का उद्घाटन किया है? तो मांड्या में। कहाँ पे किया है? मांड्या में। ये आपको याद रखना। और मांड्या है कहाँ? कर्नाटक में। कहाँ पे है? कर्नाटक में। बहुत नाटक करता है, याद रखना, कर्नाटक में है। थर्टी थ्री में बात किया जाए, इसका आपको बताना है कि 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। यह जोड़ेगी तो हावड़ा को न्यू जलपाईगुड़ी से। कहाँ से जोड़ेगी? हावड़ा को न्यू जलपाईगुड़ी से जो है ये जो है जोड़ने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का जो है शुभारंभ किया है। ठीक है, ये आपको याद रखने। और किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
और ये कौन सी ट्रेन है? तो ये भारत की वंदे भारत जो है सातवीं वंदे भारत ट्रेन है। ये town Malda, Barsoi, Kishanganj railway station पे रुकेगी, इसको आपको याद रखना है। अगर पूछा जाए पहली वंदे भारत ट्रेन जो है 15 फरवरी 2019 को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये कि पहली वंदे भारत ट्रेन जो है 15 फरवरी 2019 को हरी झंडी दिखाकर यह नई दिल्ली वाराणसी को जोड़ती हुई कानपुर प्रयागराज से होते हुए कहाँ तक को जाती थी? बनारस को जाती थी, ठीक है। और केरल की पहली ये देखिए भारत की सोलहवीं वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन किया गया है यहाँ पे। नेक्स्ट जो है राष्ट्रीय गंगा परिषद कौन सी बैठक आयोजित की गई थी? तो द्वितीय, कहाँ कौन सी की गई थी? द्वितीय, इसको याद रखना है। कहाँ पे की गई थी गंगा की? तो पश्चिम बंगाल कोलकाता में। थर्टी फाइव में पूछ रहा है और इसमें आपको बताना है। 2022 में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा जारी वार्षिक रिपोर्ट भारत में सड़क दुर्घटनाएँ 2021 के अनुसार 2021 में सड़क दुर्घटनाओं में जान गंवाने वाले लोगों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा, एक लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बहत्तर लोग जो है सिर्फ रोड एक्सीडेंट में जो है मारे जाते हैं। यहाँ पे अगर बात किया जाए तो टोटल सड़क दुर्घटनाएँ हुई हैं चार लाख बारह हज़ार चार सौ बत्तीस, ठीक है। ये जो है दुर्घटनाएं हुई हैं और जिसमें लोगों के जान चले गए हैं वो कौन से हैं? एक लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बहत्तर। और घायल लोगों की अगर बात किया जाए सड़क दुर्घटनाओं में तो तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ अड़तालीस है। थर्टी सिक्स की बात किया जाए, प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ई ए सी पी एम द्वारा जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के संबंध में विचार कीजिए। तो इसके सारे ऑप्शन जो है करेक्ट है, यानी ऑल ऑफ the above जो है, जैसे पुडुचेरी, लक्षद्वीप, गोवा सामाजिक प्रगति सूचकांक में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य केंद्र शासित प्रदेश हैं। झारखंड और बिहार सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं। किसमें? तो राज्य और जिलों के सामाजिक प्रगति सूचकांक में बात किया जाए तो बिहार और झारखंड सबसे खराब है। मिजोरम हो गया और हिमाचल प्रदेश सामाजिक प्रगति मामले में अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं। नेक्स्ट जो है हम लोग आगे क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं और ये रहा हमारा थर्टी सेवन, नौवीं विश्व आयुर्वेदिक कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया है? तो पणजी, गोवा के पणजी में जो है नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो का आयोजन कहाँ पे किया गया? गोवा के पणजी में। थर्टी एट में पूछा जा रहा है, हाल ही में संपन्न गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 में भारतीय जनता पार्टी को कुल कितने सीटें प्राप्त हुई हैं? तो एक सौ छप्पन सीटें। कितनी? 156 जो है सीटें प्राप्त हुई हैं।
नेक्स्ट थर्टी नाइन में पूछ रहा है, हाल ही में संपन्न हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इंपॉर्टेंट ये नहीं है, इसमें पूछ रहा है नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो कौन नहीं है? हिमाचल प्रदेश में कुल सत्तर विधानसभा सीटें, ये क्या है? गलत है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। हिमाचल प्रदेश में कुल कितनी है? सिक्सटी एट है, वो सत्तर बता रहा है। और बात किया जाए हिमाचल प्रदेश के जो है कांग्रेस विधायक सुखविंदर सिंह सुक्खू ने हिमाचल प्रदेश के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है और उप मुख्यमंत्री विकेश मुकेश अग्निहोत्री हैं। फोर्टी क्वेश्चन में कि पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट है, गम, गमोछा को भौगोलिक संकेत प्रदान किया गया है। गमोछा बोला जाता है, अपने गमछा बोला जाता है, तो क्या हो जाएगा? असम। क्या हो जाएगा? असम, याद रखना है। नेक्स्ट जो है फोर्टी वन में पूछ रहा है, अरुणाचल प्रदेश के किस जिले में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई थी? तो तवांग में। कहाँ पे हुई थी? तवांग। तवांग सेक्टर कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। आने के चांसेस ज़्यादा हैं, इसको याद रखिएगा। 2022 में इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला नई दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित किया गया। इस मेला का फोकस राज्य कौन सा था? उत्तर प्रदेश तथा केरल। कौन सा था? यूपी और केरल। जब यूपी की बात आ जाती है तो ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो जाता है। इकतालीसवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 की बात किया जाए तो इसमें फोकस राज्य कौन से थे? तो अपना यूपी था और केरल था, ठीक है, यूपी और केरल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्री नाड प्रभु कैंपेगौड़ा की कांस्य प्रतिमा का अनावरण जो है कहाँ पे किया है? तो बेंगलुरु में। कहाँ पे किया है? बेंगलुरु। बेंगलुरु कहाँ है? कर्नाटक में। और इसे स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी के नाम से हम लोग भी जानते हैं, तो याद रखिएगा। अनावरण करता कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं और इस प्रतिमा का नाम है स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। इसकी ऊंचाई 108 फीट है और कहाँ पे किया गया? बंगा बेंगलुरु में, ठीक है। नेक्स्ट जो है 44 में पूछ रहा है कि 2022 में जारी गतिशील भूजल dynamic ground water resource assessment report 2022 के अनुसार कथनों पर विचार करना है। तो देश में कुल वार्षिक भूजल निकासी कुल वार्षिक भूजल पर भू निर्भर करता है, अधिक है, तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। दूसरा सही हो जाएगा कि भूजल निकास वर्ष 2004 के बाद सबसे कम जो है, सबसे कम है तो कहाँ पे है? बी ऑप्शन, इसका केवल सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं 45 में, काशी तमिल संगम योजना का जो है शुभारंभ कहाँ पे किया गया है? तो बनारस। आपको काशी से याद रखना है कि कहाँ पे होगा? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में, ठीक है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में जो है काशी तमिल संगम का आयोजन किया गया है, ठीक है। 45 पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहीं पे आप देख लीजिए, मैंने अभी आपको पढ़ाया था पहले क्वेश्चन में कि सौराष्ट्र तमिल संगम का आयोजन कहाँ पे हुआ था? गुजरात में। और काशी जो है उसके बारे में मैंने अभी आपको पढ़ाया, 15 पे आते हैं, दिखाता हूँ।
इसलिए मैं जो है बैक करके आपको दिखाने के लिए ले गया था ताकि आप लोग जो है इसको रिलेट कर पाओ। यहाँ पे देखो कासिल तमिल संगम की बात किया जाए, वो सौराष्ट्र था तो गुजरात में हुआ था, और काशी तमिल की बात किया जाए तो कहाँ पे है? बनारस। ये आपको याद रखना है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में, ठीक है। नेक्स्ट 46 में पूछ रहा है 2022 में तमिलनाडु में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क के लिए कार्य का आवंटन किया गया, इसे बनाने का प्रोजेक्ट किसे आवंटित किया गया है? तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड को। ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 47 में पूछ रहा है किस मंत्रालय ने देश का पहला हरित पतन और पोत परिवहन के लिए राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र national centre for excellence for green port and shipping का शुभारंभ किया है? तो पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने। किसने किया है? पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने। 48 में पूछ रहा है, इसका आपको बताना है कि 2022 में 18वें अंतर्राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो कोच्चि केरल में। कहाँ पे किया गया है? कोच्चि केरल में जो है अंतर्राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सम्मेलन का जो है आयोजन किया गया है। 2022 में PM Gati Shakti multi modal waterways summit 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया है? वाराणसी में। कहाँ पे किया गया है? वाराणसी में। 2022 में स्वच्छ भारत 2022 के अंदर पूरे भारत के लिए मेगा स्वच्छता अभियान का शुभारंभ कहाँ पे किया गया है? चांदनी चौक नई दिल्ली। कहाँ पे किया गया है? चांदनी चौक नई दिल्ली में किया गया है, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। अक्टूबर 2022 में एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन जो है कहाँ पे किया गया है? तो पंजाब के संगरूर में। कहाँ पे किया गया? पंजाब के संगरूर में जो है ये एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का जो है उद्घाटन किया गया है। भगवान शिव की ध्यान में मुद्रा में विराजित विश्व की सबसे बड़ी प्रतिमा का लोकार्पण कहाँ किया गया? राजस्थान में आएगा, इंपॉर्टेंट है, हर हर महादेव, आपको याद रखना। विश्व की सबसे बड़ी शिव प्रतिमा की बात किया जाए तो कहाँ पे किया गया है? इसको याद रखना है, कहाँ पे किया गया है? राजस्थान में। अक्टूबर 2022 में किस बाघ अभ्यारण्य को देश का तिरपनवा जो है बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है? तो ये बहुत ज़्यादा है, ये उत्तरी प्रदेश का है, इसको आपको याद रखना है। तो रानी बाग अभ्यारण्य क्या हो जाएगा? रानीपुर बाघ अभ्यारण्य इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कंफर्म आना है कि 2022 में किस बाघ अभ्यारण्य को जो है देश का तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है। ये भी पूछा जा सकता है कि अब तक जो है भारत में टोटल कितने बाघ अभ्यारण्य घोषित किए जा सकते हैं, यानी हाल ही में कौन से नंबर का, तो तिरपनवा नंबर ये भी याद रखना है, ठीक है। और ये रानीपुर बाघ अभ्यारण्य कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में है, इंपॉर्टेंट है। गाइज यहाँ पे हम लोग 53 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिए और मुझे लगा था कि सिर्फ आज जो है 50 क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। चलिए जहाँ तक हो करते हैं।
उत्तर प्रदेश में जो है बाघ अभ्यारण्य की संख्या कितनी है? चार है, ये याद रखना है। पहला हो जाएगा दुधवा जो कि 2010 में बना था, अमनगढ़ की बात किया जाए 2012 में, पीलीभीत की बात किया जाए 2014 में, और रानीपुर अभी जो बना है कब? 2022 में। तो टोटल याद रखना है, टोटल बाघों की संख्या पूछा जा सकता है इकतीस सौ सड़सठ। कितने हो गए? थ्री वन सिक्स। इससे पहले कितने थे 2018 में? तो 2018 की बात करूँ तो उनतीस सौ सड़सठ थे। कितने थे? उनतीस सौ सड़सठ। और पूछा जाए देश का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कहाँ है? तो श्रीशैलम जो है, नागार्जुन सागर श्रीशैलम आंध्र प्रदेश तेलंगाना में जो है सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। बाघ दिवस कब मनाया जाता है? 29 जुलाई को। अमनगढ़ बफर से जो है जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व का बफर जोन है। ये इंपॉर्टेंट है, बाघ के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। 54 में पूछ रहा है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना एक राष्ट्र एक उर्वरक, वन नेशन वन फर्टिलाइजर का शुभारंभ जो है किसने किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक राष्ट्र एक उर्वरक का जो है शुभारंभ किया है। ठीक है, इसको आपको याद रखना है, डी ऑप्शन करेक्ट है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत यूरिया बैग का लॉन्च किया है। 2022 में देश में पहली बार हिंदी में एमबीबीएस पाठ्यक्रम का शुभारंभ कहाँ पे किया गया है? तो भोपाल में। कहाँ पे किया गया है? भोपाल में। ठीक है, तो याद रखना है कि एमबीबीएस का पाठ्यक्रम कैसा होगा? हिंदी में होगा। हिंदी समझ रहे हैं ना आप? हिंदी में हो जाने से ये जो है हिंदी बोर्ड के माध्यम के बच्चों को काफ़ी ज़्यादा सुविधा मिल जाएगी। तो ये कहाँ पे हो जाएगा? कुछ जो है वर्ड होते हैं जो इंग्लिश में आपको पहले ज़्यादा समझ में आते हैं, कुछ वर्ड जो होते हैं हिंदी में बहुत ज़्यादा समझ में आते हैं। अगर बात किया जाए अवरोही आरोही को तो बहुत लोग ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाते हैं। वही बात किया जाए असेंडिंग डिसेंडिंग की तो बहुत जल्दी से जो है आपको समझ में आ जा सकता है कि असेंडिंग क्या होता है, डिसेंडिंग क्या होता है। ठीक है, इसी तरह इंग्लिश में भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं और हिंदी में भी होते हैं। अब यहाँ पे देखिए <clears throat> next जो है क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, इसको आपको बात, स्वामी रामानुजाचार्य जी की प्रतिमा स्टेचू ऑफ डिग्निटी का अनावरण जो है कहाँ पे किया गया है? तो उत्तर प्रदेश। इंपॉर्टेंट है, लगभग 1000 योगी जी महाराज वाला क्वेश्चन है, इसको आपको योगी जी महाराज वाला क्वेश्चन रखिए, यूपी ट्रिपल एस सी वाला बेस्ट क्वेश्चन कह सकते हैं कि स्टेचू ऑफ डिग्निटी यानी मर्यादा मूर्ति का जो है अनावरण कहाँ पे किया गया है? तो अपने प्यारा उत्तर प्रदेश में किया गया है। और यहाँ देखिए अनावरण स्थल कहाँ पे है? तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या में। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के अयोध्या में। और इसकी ऊंचाई जो है पाँच फीट है और इसका प्रतिमा जो है निर्माण किया गया मकराना के संगमरमर से। 57 में पूछ रहा है और इसको आपको ताबड़तोड़ आंसर देना है। 2022 में प्रारंभ की गई युवा 2.0 योजना के तहत कुल कितने युवा लेखकों का जो है चयन किया गया है? तो कितने? 75। कितने? याद रखिए युवा का फुल फॉर्म क्या होता है? Young upcoming and versatile authors. ठीक है, युवा का फुल फॉर्म भी धड़ल्ले से पूछा जाता है। पिछली बार अगर आप पेट की देखेंगे तो उसमें जो है आपसे फेमा के बारे में पूछा था। ठीक है, और इसमें जो युवा के बारे में पूछा जा सकता है, इसको आपको याद रखना है। तो युवा अपकमिंग एवं वर्सेटाइल ऑथर्स का मतलब जैसे कोई भी बहुत सारे प्रतिभा लोग हैं अपने यहाँ, तो उसी का जो है आपको लिखना है। अगर बात किया जाए थीम की क्या है, democracy, institution, events, people and constitutional values हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, 2022 में भारत में कहाँ पर 5G mobile सेवा जो है शुभारंभ किया गया है? तो ये अगर भारत में पूछेगा तो कहाँ पे हो जाएगा, अगर बात किया जाए तो नई दिल्ली हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे देख सकते हैं, अगर उत्तर मध्य प्रदेश में कहाँ पे हुआ था, विदिशा में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो है पूछ रहा है 2022 में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के तहत किस शहर को लगातार छठे वर्ष भारत के सबसे स्वच्छ शहर का जो है पुरस्कार प्रदान किया गया है? इंदौर को। किसको किया गया है? इंदौर, याद रखना है, ए ऑप्शन जो है करेक्ट है। तो यहाँ पे ये हो चुका है। नेक्स्ट 60 क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है और इसमें आपको बताना है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का एक बनारस भी है, याद रखिएगा इसको अगर आप याद कर पाते हो तो। 60 क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2022 में हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड ने किस प्लांट को यूरिया जो उत्पादन प्रारंभ किया है? तो बरौनी ने। किसने? बरौनी, याद रखिएगा। बरौनी प्लांट की अगर अवस्थिति की बात करें तो बिहार में है। जैसे एक ट्रेन चलती है हमारे तरफ ग्वालियर बरौनी, ठीक है, तो वही है, ये बरौनी जो है बिहार में है, बिहार के बेगूसराय जिला में है, ये आपको याद रखना है। और यहीं से जो है ये देख सकते हैं यूरिया का जो उत्पादन प्रारंभ हुआ है। नेक्स्ट 61 में पूछ रहा है भारत के पहले एल्युमिनियम फ्रेट रेक, एल्युमिनियम के डिब्बों वाला मालगाड़ी 61 जो है बॉब रैन लेमसी का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो ये कहाँ पे किया गया है आपको बताना है। तो भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन, क्या हो जाएगा? भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पे जो है इसका शुभारंभ किया जा रहा है एल्युमिनियम के डब्बों वाला, ठीक है। और जो है नेक्स्ट 62 में पूछ रहा है, इसको बताना है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के क्षेत्रीय कार्यालय पश्चिम का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो मुंबई में। कहाँ पे किया गया है? मुंबई में, ये आपको याद रखना है। बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। की बात किया जाए भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, ठीक है, कहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया है? मुंबई। नेक्स्ट है 63 में, और इसमें आपको बताना है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किया। इसमें विचार कीजिए, पहला क्या है, इसमें जो है बड़े राज्यों की श्रेणी में जो है तेलंगाना ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, बिल्कुल सही है। और दूसरा क्या है, छोटे राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की श्रेणी में अंडमान निकोबार समूह में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है। इसके 1 एंड 2 दोनों ऑप्शन सही है, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 पुरस्कार में।
अब यहाँ पे 65 क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पूछा जा रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला कहाँ पे रखी है? तो हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे रखी है? हिमाचल प्रदेश में जो है बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला रखी है, ये आपको याद रखना है। चौथे हेली इंडिया शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? श्रीनगर में। कहाँ पे किया गया है? श्रीनगर। याद रखना है कि चौथी हेली इंडिया शिखर सम्मेलन 2022 का जो है उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? श्रीनगर में। किसे भारत का पहला 24 फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है? तो वो कौन सा है? इसको याद रखना है मोडेरा। कौन सा है? मोडेरा। और कहाँ होगा ये? गुजरात में। आपने पहले मोडेरा स्टेडियम सुना था, वही जो है यहाँ पे क्या है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव है, तो मोडेरा है, ठीक है। पीएम श्री स्कूल योजना को मंजूरी प्रदान की गई है कब? 2022 में, सितंबर 2022 में पीएम श्री, ठीक है, इसको याद रखिएगा। ये क्या है? तो पीएम श्री जो है इसके बारे में आप लोग जान लीजिए क्या है। तो ये है जैसे इसके तहत केंद्र सरकार, सरकार, केंद्र शासित प्रदेश, केवीएस, एनवीएस और स्थानीय निकायों द्वारा प्रतिबंधित 14,500 से अधिक जो है स्कूली पीएम श्री स्कूल के रूप में विकसित किया जाएगा। ये हो चुका है। नेक्स्ट जो है सिक्सटी नाइन में पूछ रहा है 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर दूसरी पीढ़ी टू जी का एक इथेनॉल संयंत्र राष्ट्र को समर्पित किया है? तो पानीपत में। क्या हो जाएगा? पानीपत जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सेवेंटी में पूछ रहा है, आपको बताना है डिजिटल शक्ति 4.0 के रूप में डिजिटल शक्ति अभियान का चौथा चरण लॉन्च किया गया है कहाँ पे? राष्ट्रीय महिला आयोग। क्या हो जाएगा? Seventy one most important question है आपके एग्जाम के लिए। सेवेंटी वन में पूछ रहा है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पांच राज्यों की जनजातियों को अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में शामिल करने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है। पांच राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य शामिल नहीं है ये आपको बताना है। तो कौन शामिल नहीं है? तेलंगाना। कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, तेलंगाना। यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश की पांच राज्य जनजातियाँ कौन सी हैं? तो गोंड, धुरिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगोंड, ये पूरा हो जाएगा। ये उत्तर प्रदेश में कौन कौन से हैं? तो गोंड में कौन कौन से हैं? धुरिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगोंड। हिमाचल प्रदेश है टोटल कौन कौन से पांच राज्य है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़ और कर्नाटक। ये आपको याद रखना है। सेवेंटी टू में पूछ रहे तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित ने किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण national legal service authority NALSA के नागरिक सेवा केंद्र का उद्घाटन किया है? तो दिल्ली में। कहाँ पे किया? दिल्ली में। याद रखना है कि भारत के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश उदय उमेश ललित ने जो है यहाँ पे किया है। नालसा का गठन किसके लिए? समाज के कमजोर वर्गों को मुफ्त कानूनी सेवाएं प्रदान करने तथा विवादों को सौहार्दपूर्ण समाधान हेतु लोक अदालतों का आयोजन करने के लिए नालसा का शुभारंभ किया गया था। 2022 में किस केंद्र शासित प्रदेश द्वारा भारत के पहले वर्चुअल स्कूल का शुभारंभ किया गया है? तो दिल्ली में। कहाँ पे किया गया है? वर्चुअल स्कूल का शुभारंभ दिल्ली में, ठीक है। जो बच्चे किन्हीं कारणों से स्कूल नहीं जा सकते उनके लिए जो है भारत का पहला वर्चुअल स्कूल शुभारंभ किया गया है। 74 में पूछ रहा है विश्व का तीसरा वानिकी विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट्री किस देश में स्थापित किए जाने हेतु प्रस्तावित किया जा रहा है? तो भारत में। कहाँ पे किया जा रहा है? अपने इंडिया में जो है विश्व का तीसरा वानिकी विश्वविद्यालय भारत में जो है प्रस्तावित किया जा रहा है। विश्व के दो अन्य वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ पे हैं? रूस और चीन में। कहाँ पे है? रूस और चीन में। तो यहाँ पे 75 क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें पूछ रहा है 2022 में Hooghly Cochin shipyard limited H C S L को किसने राष्ट्र को समर्पित किया है? तो सर्बानंद सोनोवाल ने। किसने? सर्बानंद सोनोवाल ने जो है हुगली कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड राष्ट्र को समर्पित किया है। इसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो आज के लिए बस 75 क्वेश्चन रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम लोग और आगे करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।